नमस्कार, स्वागत है आप सभी का sanskriti ias के यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर। मेरा नाम है शुभम और आज हम बात कर रहे हैं एक महत्वपूर्ण टॉपिक पर जो जुड़ा है फसलों के MSP से। हाल ही में भारत सरकार द्वारा छह फसल के न्यूनतम समर्थन मूल्य को बढ़ाने की मंजूरी दे दी गई है। इसी के साथ ये छह फसल रबी की फसल है और इसमें शामिल हैं गेहूं, चना, सरसों, जौ, सनफ्लावर सीड और मसूर। इसमें जो न्यूनतम वृद्धि करी गई है वह है 130 रुपए और अधिकतम वृद्धि करी गई है वह है 300 रुपए प्रति क्विंटल। जहां गेहूं की बात करी जाए जिसके MSP को इंक्रीज करा गया है 150 रुपए प्रति क्विंटल के साथ और जो नया मूल्य निर्धारित कर दिया गया है वह है 2425 रुपए प्रति क्विंटल। यहाँ सबसे ज्यादा MSP में रेपसीड और सरसों में वृद्धि देखने के लिए मिली है जो 300 रुपए प्रति क्विंटल है। इसी के साथ मसूर को समझे तो दो सौ पिचहत्तर रुपए प्रति क्विंटल की वृद्धि देखने के लिए मिली है। अब सरकार इसके लिए कुल खर्च कर रही है 87,657 करोड़ और सरकारी दर पर रबी फसलों की खरीद बिक्री का सत्र अप्रैल 2025 में शुरू होगा। अब किन फसलों पर कितनी MSP बढ़ाई गई है इसे समझ लेते हैं। यहां हमें दिख रहा है क्रॉप के बारे में जो छह फसलें हैं और ये जो MSP बढ़ाया गया है, ठीक, आज जिस रेट पे हमें प्रति क्विंटल जो क्रॉप मिल रही है उसके बारे में और ये आने वाले समय में जो प्रति क्विंटल मिलेगी यानी कि साल 2025 में। अच्छा, गेहूं की बात करी जाए तो डेढ़ सौ रुपए की वृद्धि प्रति क्विंटल करी गई है। आज जो प्राइस मिल रहा है वो दो हजार दो सौ पिचहत्तर रुपए का है, अब बढ़कर दो हजार चार सौ पच्चीस रुपए कर दिया गया है। इसी के साथ बारले को समझे तो एक सौ तीस रुपए की वृद्धि, ग्राम को समझे तो दो सौ दस रुपए की वृद्धि, वहीं मसूर को समझे तो दो सौ पिचहत्तर रुपए की वृद्धि और सबसे अधिक रेपसीड और मस्टर्ड में किया गया है वह है तीन सौ रुपए प्रति क्विंटल की वृद्धि। सनफ्लावर एक सौ चालीस रुपए की वृद्धि के साथ है। अच्छा, न्यूनतम समर्थन मूल्य क्या होता है? यह वह दर है जिससे सरकार किसानों से उनकी फसल को खरीदती है और कोशिश यही रहती है कि जो भी किसान की लागत है अपने उत्पादन में उसे कम से कम डेढ़ गुना ज्यादा हो। अच्छा, MSP की शुरुआत कब करी गई थी? ये साल 1966 और 67 में गेहूं पर सबसे पहले MSP को लागू किया गया था। अब किन फसलों पर दिया जाता है MSP? तो ये टोटल 22 मैंडेट क्रॉप है जिनके लिए MSP दिया जाता है।
इसी के साथ कृषि लागत और मूल्य आयोग द्वारा सरकार MSP के लिए सिफारिश करती है। वहीं गन्नों को समझे तो गन्ने के लिए उचित और लाभकारी मूल्य की सिफारिश करी जाती है। फसलों की सूची को समझे तो अनाज फसल के अंदर सात कुल फसलें हैं, जिनमें शामिल है धान, गेहूं, जौ, ज्वार, बाजरा, मक्का और रागी। वहीं दलहन को समझे तो पांच दालें हैं, चना, अरहर, मूंग, उड़द और मैसूर की दाल। तिलहन को समझा जाए तो मूंगफली, सरसों, तौरिया, सोयाबीन, सूरजमुखी के बीज, तिल, कुसुम का बीज और राम तिल का बीज। वहीं कच्ची कपास, कच्चा जूट, नारियल और सूखा नारियल भी शामिल है, इवन गन्ना भी। अच्छा, इसी के साथ कृषि लागत और मूल्य आयोग को समझ लेते हैं तो ये किसके अंडर आता है? जो हमारी एग्रीकल्चर मिनिस्ट्री है उसी के अंडर ये आता है। और ये जो अस्तित्व में आया है वो 1965 के समय पर आया है। यह एक सहकारी निकाय है, इसकी सिफारिश सरकार के लिए बाध्यकारी नहीं होती है। अच्छा, कैसे होता है MSP का निर्धारण, इसे भी समझ लेते हैं। तो इसका निर्धारण कृषि लागत, जो कृषि अपनी कॉस्ट लगा रहा है, इसी के साथ मूल्य आयोग द्वारा किया जाता है। आयोग खेती की लागत समेत विभिन्न कारकों का भी और उस पर भी विचार करती है, जिसमें शामिल क्या है, फसल की लागत, टोटल क्रॉप पर जितना खर्चा आया है, इसी के साथ उत्पाद की जो भी मांग है मार्केट के अंदर और आपूर्ति, इसी के साथ घरेलू और अंतर्राष्ट्रीय बाजार मूल्य रुझान, क्योंकि डोमेस्टिक अगर इंडिया की बात कर रहे हैं तो इंडिया में तो मिल रहा है, बट बाहर की बात रखी जाए जो अंतर्राष्ट्रीय बाजार में हमारी फसलें जा रही हैं उस पर भी सोच विचार किया जाता है। उपभोक्ता के लिए मूल्य, मुद्रा स्फीति, इसी के साथ वातावरण, मिट्टी और पानी का उपयोग जो किया गया है इस पर भी ध्यान दिया जाता है। कृषि और गैर कृषि क्षेत्र के बीच व्यापार की शर्तें आदि इसमें शामिल है। उत्पादन लागत निर्धारण का क्या तरीका है, अब इसे समझ लेते हैं। तो आयोग फसल के इस निर्धारण लिए कृषि मंत्रालय के राज्यवार और फसल विशिष्ट उत्पाद लागत अनुमान से संबंधित आंकड़ों का उपयोग करता है। ये आंकड़े तीन वर्ष के अंतराल पर उपलब्ध होते हैं और इसी की तीन कैटेगरीज हैं, यानी कि तीन प्रकार के उत्पादन लागतों का अनुमान लगाया जाता है। अब इसमें शामिल है A two, A two plus F L और सी टू। ए टू क्या होता है? जब किसान बीज, उर्वरक, कीटनाशक और श्रम, पट्टे पर ली गई भूमि, ईंधन, सिंचाई आदि पर किए गए प्रत्यक्ष खर्च इसमें शामिल होते हैं, यानी कि हर एक प्रकार का खर्च इसके अंदर शामिल होता है, अगर आपने जमीन को किराए पर लेके ही क्यों ना खेती करी हो।
ए टू और एफ एल, ये ए टू के साथ साथ पारिवारिक श्रम का एक अधिरोपित मूल्य भी शामिल करता है। इसी के साथ सी टू ये अधिक व्यापक अवधारणा है जो ए टू और एफ एल में किसानों की स्वामित्व वाली भूमि और अचल संपत्ति के किराए तथा ब्याज को भी शामिल करता है। अच्छा, MSP से किसानों को क्या लाभ है इसे समझ लेते हैं। सबसे पहले आय सुरक्षा, एक फिक्स्ड अमाउंट को निर्धारित कर दिया जाता है जो मार्केट के अंदर फिर ऊंच नीच पैसे की नहीं होती है, यानी कि कम उतार और चढ़ाव नहीं देखने के लिए मिलता है। यह किसानों को उनकी फसल के लिए न्यूनतम मूल्य की गारंटी देता है। अच्छा, इसी के साथ यह स्थिर आय सुनिश्चित भी कर देता है, साथ ही उन्हें बाजार मूल्य में उतार चढ़ाव से भी बचाता है। अब मूल्य स्थिरता को समझ लेते हैं। यह कृषि उत्पादों की कीमत को स्थिर रखता है। इसी के साथ ये अत्यधिक उतार चढ़ाव को भी रोकता है, जैसे हमने ऊपर समझा। इसी के साथ इसमें उपभोक्ताओं के लिए किफायती मूल्य सुनिश्चित करने में मदद मिलती है। ये हो गए दो फैक्टर। अब दो और आ जाते हैं। इसमें है उत्पादन को प्रोत्साहित करना। अब क्या है कि जो उपज है और जो कृषि करी जा रही है, किसानों को प्रोत्साहित करना इसमें शामिल है। यह उपज का उचित मूल्य प्रदान करके कृषि उत्पादन बढ़ाने के लिए प्रेरित करता है। वहीं खाद्य सुरक्षा भी इंपॉर्टेंट है। खाद्य सुरक्षा यह किसानों को मुख्य फसल के उत्पादन के लिए प्रोत्साहित करता है, जो मेन क्रॉप है उसके लिए। इसी के साथ आयात पर निर्भरता को कम करता है, घरेलू खाद्य सुरक्षा को बढ़ाकर स्थिर खाद्य आपूर्ति को भी बढ़ावा देता है। अब एक सवाल आप सभी के लिए कमेंट सेक्शन में मेंशन कीजिएगा। मिलते हैं आप सभी से नेक्स्ट वीडियो में।